नमस्ते भाई और बहनों, मैं डॉक्टर प्रशांत राजपूत हूँ। मैं एक किडनी विशेषज्ञ और रीजनरेटिव फार्मर हूँ महाराष्ट्र इंडिया से। तो बेसिकली रीजनरेटिव फार्मिंग होती क्या है? तो ये एक कृषि की एक पद्धति है जहाँ पे हम जो इकोसिस्टम प्रोसेसेस है वो फॉलो करते हैं। ये एक नेचुरल फॉर्म ऑफ फार्मिंग है जहाँ पे हम जो मिट्टी है, मिट्टी की जो फर्टिलिटी है वो इम्प्रूव करते हैं और जब आपकी फर्टिलिटी इम्प्रूव हो जाती है तो आपका जो सॉइल हेल्थ है बोलते हैं, जिसे हम जो मिट्टी की ताकत है वो बढ़ने के वजह से आपकी जो प्लांट हेल्थ है वो इम्प्रूव हो जाती है और जब प्लांट हेल्थ इम्प्रूव होती है तो उससे जो निकलने वाला जो फल है तो फल आपकी तबीयत के लिए ये एक बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये बेसिकली ये फार्मिंग सिस्टम क्या है? तो ये फार्मिंग सिस्टम के बेसिक जो प्रिंसिपल्स है वो है कि ये फार्मिंग जिसको हम नो टिल फार्म बोलते हैं, यहाँ पे हम देखेंगे और या यहाँ पे कोई टिलिंग किया हुआ नहीं है। दूसरा चीज़ है कि जब हम ये फार्मिंग करते हैं तो इसमें हम बहुत बड़े पैमाने पे जो मिट्टी है उसको कवर करते हैं, जिसको हम सॉइल आर्मर बोलते हैं। तीसरा चीज़ है कि इसमें हम कवर क्रॉप्स लगाते हैं। तो आप ये देखेंगे कि इसमें हमने कवर क्रॉप्स लगाए हुए हैं और ये जो कवर क्रॉप्स हैं इसको हम चॉप और ड्रॉप करते हैं। तो जैसे हमने इसको चॉप और ड्रॉप कर दिया तो इसके वजह से क्या होगा, जो आपका सॉइल ऑर्गेनिक मैटर है ये बढ़ते जाता है और जब आपका सॉइल ऑर्गेनिक मैटर अच्छा हो जाएगा और जो आपकी सॉइल की हेल्थ है वो इम्प्रूव हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली आपका जो प्रोडक्शन है ये काफ़ी बढ़ते जाता है। तो एक नेचुरल सिस्टम है जहाँ पे हम बायोडाइवर्सिटी मेंटेन करते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई स्प्रे नहीं होता है, तो इसके वजह से जो गुणात्मक बढ़ोतरी होती है और वृद्धि होती है आपके प्रोडक्शन में ये काफ़ी ज़्यादा होती है और क्योंकि ये कम्प्लीटली नेचुरल है तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो रीजनरेटिव फार्मिंग आज हमको क्यों चाहिए? ये पद्धति से क्या हो रहा है कि जो मानवीय जो हेल्थ है ये एक्सेस यूज़ ऑफ केमिकल से बहुत ख़राब हो रही है और उसके वजह से कई सारी बीमारियाँ जिसको हम ऑटो इम्यून डिजीज़ बोलते हैं, कई सारे कैंसर्स होते हैं, ये अभी पाया गया है कि किडनी डिजीज़ है, पार्किंसनिज्म है, बच्चों में ऑटिज़्म की बीमारी है, तो ये सारी बीमारियाँ अभी बहुत बढ़ चुकी है और इसका जो मुख्य कारण है वो है कि आपकी जो सॉइल फर्टिलिटी है, ये काफ़ी गिर चुकी है। तो ये पद्धति में हम क्या करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम ये पेड़ों को अपना हेल्दी बनाते हैं और जब हेल्दी पेड़ बनता है तो आपकी जो फ्रूट्स होते हैं और ये पेड़ की जो इम्यून सिस्टम है, ये इसमें आ जाती है अपने फलों के अंदर और वो फल जो है, जब आप उसका सेवन करते हैं तो आपकी जो तबीयत है ये इम्प्रूव होती है और बीमारी से लड़ने की आपकी जो इम्यूनिटी है वो भी इम्प्रूव हो जाती है। तो ये बेसिकली एक नेचुरल सिस्टम है जहाँ पे हम नो टिल यूज़ करेंगे और आप देखते हैं कि ये जो फार्मिंग पद्धति है ये बहुत ही नेचुरल तरीके से है और इसमें कोई भी पेस्टिसाइड या herbicide का यूज़ नहीं होता है।